शोर से BJP का मंथन जारी है, क्योंकि लोकसभा चुनाव से पहले आज दिल्ली में BJP का महामंथन होने वाला है। दिल्ली में BJP मुख्यालय में मिशन 370 को लेकर सभी राज्यों के चुनाव प्रभारी और सह प्रभारियों की बैठक होगी, जिसकी अध्यक्षता पार्टी अध्यक्ष jp nadda करेंगे और पार्टी के लिए 370 से ज्यादा और एनडीए के लिए 400 पार की रणनीति पर इस बैठक में मंथन होगा। लोकसभा चुनाव की तैयारियों पर मंथन आज दिल्ली में होना है और महासंग्राम अब क्योंकि छिड़ चुका है लोकसभा के लिए और इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में आज बड़ी बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें पार्टी को लोकसभा के लिए मंथन किया जाएगा, रणनीति बैठाएगी और साथ ही हो सकता है कि किसको टिकट दिया जाए किसको नहीं, इसमें सभी प्रभारी सह प्रभारी लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर मंथन होगा। उसके पहले भी जब अधिवेशन था, महाअधिवेशन BJP का, तो अब भी हमने देखा 17 और 18 तारीख को कि किस तरह से सभी जो BJP शासित राज्य हैं उनके मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, अधिकारी, मंत्री सब आए हुए थे। उसको लेकर भी 18 तारीख को चर्चा हुई थी, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर गृह मंत्री amit shah, राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda मिले हुए थे। और अब फिर से उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए BJP मंथन का दौर जारी कर चुकी है, क्योंकि इस बार का टारगेट है बढ़ा, क्योंकि इस बार का टारगेट इसलिए बढ़ा है क्योंकि 2019 में उन्नीस सौ नवासी से लेकर पहली बार ऐसी पार्टी कोई थी जिसका वोटिंग परसेंट सैंतीस परसेंट से ज्यादा था, लेकिन इस बार उस परसेंटेज को आगे भी बढ़ाने का टारगेट 50% टारगेट रखा गया BJP की तरफ से। और अगर हम वोटिंग परसेंट के अलावा बात करें तो BJP को 370 प्लस और एनडीए को 400 प्लस का टारगेट देने को BJP ये टारगेट बनाई है और उसको लेकर मंथन दिल्ली में लगातार जारी है। आगे खबरों में बढ़ते बताते चले कि मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा दो दिन तक फुल ऑन एक्शन मोड में रहने वाले हैं, क्योंकि दो दिनों तक सीएम भजनलाल शर्मा ईआरसीपी को लेकर प्रदेश के कई जिलों का दौरा करेंगे। साथ ही इसी बीच सीएम दिल्ली का भी दौरा करने वाले हैं। सीएम भजनलाल आज शाम दिल्ली के दौरे पर जाएंगे और वो लोकसभा चुनाव को लेकर BJP की बैठक में शामिल हो सकते हैं। बता दें कि सीएम आज दोपहर बाद अलवर के दौरे पर रहेंगे, जहां वो बड़ा दावमेव में ईआरसीपी पर जनसभा को संबोधित करेंगे और इस दौरान उनके साथ केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, मंत्री किरोड़ी लाल मीणा, वन मंत्री राज संजय शर्मा, मंत्री जवाहर सिंह बेडम मौजूद रहेंगे। और इसके साथ ही सीएम डीग में भी एक जनसभा को संबोधित करेंगे, जिसके बाद वो भरतपुर से दिल्ली के लिए रवाना होंगे। 24 और 25 तारीख दो दिन वो कार्यक्रम प्रस्तावित था। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा का रोड के जरिए वो इस पूरे आ, जो कार्यक्रम है उसको तय करने की बात कही जा रही थी। ये भी कहा जा रहा था कि मुख्यमंत्री खुद घर घर जाएंगे और ईआरसीपी क्या होती है उसके बारे में जानकारी देंगे। सीधे 9 जिले, हालांकि 13 जिले से प्रभावित है, लेकिन 9 जिले अभी जो दौरा है दो दिन का, 9 जिलों को ईआरसीपी प्रभावित कर रही है। उन 9 जिलों का दौरा करने के लिए जैसे कि जनसभा को संबोधित किया जाएगा और इसमें तमाम बड़े दिग्गज नेता राजस्थान के BJP के मुख्यमंत्री के साथ शामिल होंगे। और साथ ही साथ एक्शन मोड के साथ ही मुख्यमंत्री के, जहां पर वो ईआरसीपी के नौ जिलों को प्रभावित करने के लिए घर घर जाकर वो बताएंगे कि ईआरसीपी क्या है, कैसे उसका लाभ मिलेगा। उसके साथ ही वो दिल्ली दौरे पर भी जाएंगे, जहां पर दिल्ली में मंथन 370 और 400 को लेकर लोकसभा के लिए किया जा रहा है। और एक और बड़ी खबर आपको जयपुर से बताते चलें कि पशुपालकों को बड़ी सौगात मिलेगी। कैसे मिलेगी वो बता रहे हैं। दरअसल घर बैठे ही पशुओं का इलाज आपको मिल पाएगा अगर आप पशु पालते हैं तो। आज वेटरनरी मोबाइल वैन का शुभारंभ हो गया है राजस्थान में। मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा मोबाइल वैन का शुभारंभ।